तो क्वेश्चन तो आपने देख लिया होगा। तो dispersive power of grating का मतलब है कि grating में जो दो अलग अलग wavelengths की पीक्स है वे एक दूसरे से कितनी ज़्यादा दूरी पर बन रही है, उनके बीच में एंगुलर सेपरेशन कितना है, कितना grating जो है उनको सेपरेट कर पा रही है, तो ये dispersive पावर का मतलब होता है। इसको d theta upon d lambda से रिप्रेजेंट करते हैं। पर डी थीटा क्या है, जो पीक्स है उनके बीच का एंगुलर सेपरेशन, और डी लैम्डा जो है वो उनकी wavelengths में जो डिफरेंस है वो है। तो d theta upon d lambda equal to होता है N upon E plus D cos theta. यही वहीं दूसरी ओर resolving पावर का मतलब है कि दो wavelengths एक दूसरे के कितने क्लोज होकर भी हमें अलग अलग दिखाई दे, हम उनको अलग अलग ऑब्जर्व कर सकें। यानी कि दो बहुत ज़्यादा क्लोज wavelengths जिनकी पीक एक दूसरे के बहुत क्लोज हो, उसके बावजूद भी हम उनको अलग अलग सेपरेटली देख सकें, एक दूसरे से भी अलग हो, एक दूसरे पर सुपर इम्पोज ना हो। तो ऐसी दो पी जो है spectral lines बनाने की जो पावर है that is resolving power of grating, और इसको लैम्डा अपॉन डी लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं, lambda upon d lambda equal to N N, जहाँ पे कैपिटल एन का मतलब है ग्रेटिंग्स पे number of rulings and small n is the order of diffraction.